नमस्कार, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे sabudana cake. ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा देखने में भी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं इसमें कौन कौन सी सामग्री लगेगी। मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि रेसिपी आपको कैसी लगी। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने सभी सामग्री ले ली, हमने साबूदाना ले लिया, पालक की प्यूरी ले ली है और ये हमने चीनी पीस के ले लिया है, चुकंदर है और ये काजू और बादाम है जिसको हमने अच्छे से कूट के रख लिया है। तो अब हमने गैस पे पानी रख दिया और जैसे ही हमारा पानी उबलने लगेगा हम उसमें साबूदाना डाल देंगे और पानी की मात्रा हम इसमें एक्स्ट्रा रखेंगे और इसको हम उबलने देंगे। तो जब ये आधा उबल गया है तब हम इसमें से थोड़ा सा साबूदाना निकाल लिए। आप चाहें तो बराबर मात्रा में तीन जगह भी बॉयल कर सकते हैं और अलग-अलग कलर दे सकते हैं। तो ये हमने जो निकाल लिया है थोड़ा सा, उसमें हम चुकंदर डाल देंगे ताकि ये चुकंदर जब साथ-साथ उबलेगा तो ये अपना कलर छोड़ेगा और हमारा साबूदाना ये रेड कलर का हो जाएगा। और जो हमने पीछे वाले गैस पे उबलने को रखा है उसमें से जब वो उबल जाएगा तो हम सफ़ेद कलर निकाल के और उसमें हम ग्रीन कलर ऐड करेंगे। तो ये ऐसे हमारा तीनों कलर अच्छे से तैयार हो जाएगा। और अगर आप इस तरह से नहीं करते तो बराबर मात्रा में आप तीन जगह बना लीजिए और तीनों जगह एक एक कलर अपना तैयार कर लीजिए। तो ये हमने चुकंदर के टुकड़े इसमें देखिए डाल दिए हैं और जैसे जैसे उबल रहा है चुकंदर अपना कलर छोड़ता जा रहा है। तो इस तरह से ये अच्छे से रेड कलर तैयार हो जाएगा। और उधर जो हमने सफ, रखा है सफ़ेद कलर, वो जब पक जाएगा तो उसमें से हम निकालने के बाद उसमें हम ग्रीन कलर ऐड करेंगे। तो अभी हम दोनों को पकाएंगे। साबूदाना हमारा पूरी तरह से पक जाना चाहिए, तभी फिर हम इसको बनाएंगे। तो अब देखिए साबूदाना हमारा पक गया तो हम इसमें से थोड़ा सफ़ेद कलर निकाल लेंगे और उसके बाद हम उसमें ग्रीन कलर ऐड करेंगे। और इसको हम एक छन्नी में निकाल लें ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी जितना भी हो वो सारा छन जाए, तो केक बनाने में आसानी होगी। और जो पानी छना हुआ है उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसका हम पापड़ बना लेंगे। और अब देखिए हमने इसमें पालक की प्यूरी ऐड कर दी है और इसको हम थोड़ा सा उबाल लेंगे ताकि इस पर कलर अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो इसको हम चलाते रहेंगे ताकि नीचे से पकड़े ना। और अब हम इसको ग्रीन कलर भी हमारा हो गया है तो हमने उसको उतार लिया है। और अब हम इसको थोड़ा सा चला के जितना इसका एक्स्ट्रा पानी है वो सब हम निकाल देंगे। और उस पानी को आप फेंकिएगा नहीं, उसमें आप नमक और थोड़ी सी मिर्ची मिला के और आप उसका पापड़ बना सकते हैं। तो क्योंकि इसमें हमने मीठा डाला नहीं है तो बड़े आराम से उसका पापड़ आप बना सकते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट पापड़ बनेगा, यकीन मानिए। तो इसी तरह से हम सारे छान के निकाल लेंगे। आप चाहें तो तीनों अगर अलग अलग छान लेते हैं तो आपका तीन तरह का पापड़ तैयार होगा। लेकिन हमने रेड और ग्रीन वाइट एक साथ मिक्स कर दिया है तो ये रेड कलर ही बनेगा और ग्रीन कलर को हम अलग से छान लेंगे। तो देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है, नेचुरल कलर। और चुकंदर के सारे टुकड़े हमने इसमें से निकाल दिए हैं और रेड वाला भी हमारा छन गया। अब हम ग्रीन वाला छान लेते हैं। और एक बात और बताना चाहूँगी कि प्यूरी को हमने पहले ही छान लिया था ताकि उसमें कुछ बचे ना। और अब हम इसमें चीनी के पाउडर डाल देंगे दो दो चम्मच। मीठा आप अपने अनुसार डालिए जितना आपको मीठा खाना है। तो हमने दो दो चम्मच ऐड किया है। और अब हम एक एक चम्मच इसमें काजू के पाउडर डाल देंगे। एकदम महीन पाउडर हमने नहीं किया, थोड़ा सा हमने उसमें टुकड़ा छोड़ा है। और अब हम बादाम के टुकड़े को भी इसी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे और सबको हम अब चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारे ड्राई फ्रूट्स और चीनी एक साथ मिक्स हो जाएं। और इसी तरह हम रेड वाले को भी कर देंगे मिक्स और उसके बाद हम इसी तरह से ग्रीन वाले को भी मिक्स कर देंगे। फिर हम केक बनाना तैयार करेंगे, चालू करेंगे। तो ये भी हमारा मिक्स हो गया है। अब हम इसको ग्रीन वाले को भी मिक्स कर देते हैं। तो तीनों तर कलर हमारे एकदम बिल्कुल रेडी हैं। तो चलिए अब हम केक को एक प्लेट में हम इसको तैयार करते हैं। तो ये हमने प्लेट ले लिया और ये हमने रिंग मोल्ड रख दिया। और अब हम सबसे नीचे रखेंगे रेड कलर का। आप कलर कॉम्बिनेशन अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप कलर का भी यूज कर सकते हैं। तो आप चाहे जित जो भी कलर हो आप अपना यूज करके बना सकते हैं। हमने व्रत के लिए बनाया तो हमने नेचुरल कलर यूज किया है। और अब हम ऊपर से इसके वाइट कलर रख दिए हैं। इससे क्या होगा, सारे कलर उभर के आएंगे। और उसके ऊपर से हम करेंगे ग्रीन कलर का रखेंगे। तो इस तरह से तीनों कलर बहुत ही अच्छे से उभर के आएंगे।
ये अब हमने ऊपर से ग्रीन कलर रख दिया। यकीन मानिए, अगर आपने किसी को इस तरह से सर्व किया तो वो तारीफ़ करते नहीं थकेगा, क्योंकि ये साबूदाने से एक कलर डिश बनी है। तो देखने में भी अच्छी लग रही है और खाने में भी। अगर आप किसी को सिंपल साबूदाना देते हैं तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, जो इस तरह से अगर आप बना के दिए तो काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा। ये देखिए हमारा केक बन के तैयार हो गया है और ये उम्मीद है आपको पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।